नमस्कार व्यूअर्स, palko ki chhav सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन सोच रही होती कि मैं आज ही अमोली का पर्दाफाश करके रहूंगी, मैं अंशुमन जी को बेगुनाह साबित करूंगी, अमोली की सच्चाई सबके सामने लेकर आऊंगी। तो वहां पर सबूत ढूंढने के लिए चली जाती है, जहां पर उसके पास लग चुकी उसके पास होती है अमोली की सोनोग्राफी रिपोर्ट, जिससे साबित हो रहा होता है कि अमोली प्रेग्नेंट नहीं है। तो वहां पर डॉक्टर प्रभा के पास पहुंच जाती है, लेकिन जो डॉक्टर प्रभा बनकर वहां पर आई हुई थी वो एक नॉर्मल छोटी सी नर्स होती है, वो भी पकड़ी जाती है। वहां पर उसका सच आ जाता है सुमन के सामने और उसे लेकर आती है घर, और साथ में असली डॉक्टर प्रभा भी आ जाती हैं। तो वहाँ पर जैसे ही अमोली को अपने साथ लेकर जाने लगती है, सुमन बोल देती है कि तुम्हारा ब्लड सैंपल लिया जाएगा, तो मना कर देती है अमोली। जहाँ पर वो भाग जाती है तो आरती और नंदनी उसे पकड़ लेती हैं और नीचे लेकर आती हैं। तो वहाँ से वो भागने की कोशिश कर रही होती है, क्योंकि डॉक्टर प्रभा और जो वो नकली नर्स थी सब सच्चाई बता देते हैं, जो कि यहाँ पर वो नर्स थी वो प्रभा बनकर आई थी, वो भी सारी सच्चाई बता देती है। अब तो अमोली का हो जाता है पर्दाफाश, वहाँ से भागने की पूरी कोशिश लगातार करती रहती, लेकिन हर बार नाकाम हो जाती। परिवार वाले उसे सजा दे रहे होते हैं। तो अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलता है, जहाँ पर अमोली बोल देती है कि मुझे तो जल्द से जल्द अंशुमन जी और सुमन को अलग करना था। तो सब पूछने लग जाते हैं कि क्यों करना चाहती हो तुम इन दोनों को अलग, आखिर तुम्हारी क्या दुश्मनी है इनसे, किसके कहने पर ये सब कुछ कर रही हो। तो वहाँ पर अमोली बोल देती है कि ये सब कुछ मैंने नन्दन के कहने पर किया है। तो नन्दन तो मना कर रहा होता है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं करवाया, इससे ये जानबूझकर आप दोनों को अलग करना चाहती है। तो अब अंशुमन का गुस्सा आपे से बाहर हो जाता है, बोल देता है कि अब की बार नन्दन तुम सारी हदें पार कर चुके हो, अब की बार तुम्हें सजा मिलेगी। गन उठा लेते हैं, उसके ऊपर तान लेते हैं। नन्दन अपने आप को बचाने की कोशिश करता है और अंशुमन के ऊपर ही गन तानने लग जाता है। दोनों भाई एक दूसरे की जान के दुश्मन बन चुके होते हैं सुमन के लिए। तो वहाँ पर दोनों एक दूसरे पर गन ताने हुए होते हैं, फिर एकदम से गोली चल जाती है। अब किसके हाथों से किसके ऊपर गोली चली देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या अंशुमन के हाथों सच में हो जाएगा नन्दन की मौत हो जाएगी क्या, या फिर हो जाएगी इस गोली का शिकार सुमन।